घनश्याम तिवारी, जिस पॉलिटिक्स का जिक्र अभी माधव आनंद ने कहा कि पॉलिटिक्स नहीं होनी चाहिए, पूरा देश एक साथ खड़ा दिखाई दे, लेकिन हम तो यही देख रहे हैं कि पॉलिटिक्स, पॉलिटिक्स एंड सिर्फ पॉलिटिक्स।
देखिए, जब गलवान में हमारे शहीद सैनिकों ने चीन का वो मुंहतोड़ जवाब दिया तो उसके बाद समूची पार्टियों ने देश के प्रधानमंत्री को, मोदी सरकार को कहा कि आप तय कीजिए, हम आपके साथ हैं। उसके जवाब में प्रधानमंत्री जी ने देश से क्या कहा? ना कोई घुसा था, ना कोई घुसा हुआ है। ये उन्होंने 2020 में कहा। अब श्री जयशंकर जी क्या कह रहे हैं, जो विदेश मंत्री हैं, किसी दिन कह रहे हैं कि चीन से हमारे जो जो हालात हैं और हालत है वो बेहद नाजुक हैं, बेहद खराब हैं। कभी कह रहे हैं चीन एक पक्षीय रूप से वहां पर अपनी सैन्य ताकत बढ़ा रहा है, अग्रीमेंट नहीं मान रहा है। कभी कह रहे हैं कि जून 2020 में उसने वहां पर अग्रीमेंट तोड़ने की कोशिश की। तो लगातार जो जयशंकर बोल रहे हैं और जो प्रधानमंत्री बोल रहे हैं उसमें सच भर का फासला है जो जमीन आसमान का है। दरअसल चीन लगातार आक्रामक है और देश के प्रधानमंत्री को जिस लहजे में वो डॉक्टर मनमोहन सिंह पर अटैक करते थे, लाल आंख और न जाने क्या क्या, कम से कम उस लहजे का एक ट्रेलर तो दिखाना चाहिए। आठ साल से आप इतने खामोश हैं कि चीन के ऊपर एक शब्द नहीं बोल पाते। आपने जब भी बोला आपने चीन से अपने आत्मीय रिश्तों की बात की, आपकी पार्टी ने बोला तो चीन से अपने आत्मीय रिश्तों की बात की, आपकी सरकार ने बोला तो चीन के साथ व्यापार बढ़ा दिया।
हम्म
ऐसा कौन सा डर है भारतीय जनता पार्टी को या प्रधानमंत्री जी को कि चीन का नाम लेकर के ये कहना कि ये आक्रांता है, ये विश्वसनीय नहीं है, ये लगातार हमारे विश्वास और हमारे व्यापार दोनों के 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 दम पर अपने विस्तार को को आगे कर रहा है, तो ये कहने में कौन सी बड़ी बात है?
ठीक है, अब जवाब लीजिए जरा। हमारे साथ मेजर जनरल AK Siwach है। सिवाच सर, आपने सुना जनरल सिवाच, यहाँ पर किस तरह से पॉलिटिशियंस जो है, जो पॉलिटिकल पार्टी के से पैनलिस्ट हैं, वो ये कह रहे हैं कि चीन को लाल आंख नहीं दिखा रहा है प्रधानमंत्री मोदी, क्यों नहीं दिखा रहे?
और सच्चाई यह है कि लद्दाख से अरुणाचल प्रदेश अब एलओसी की तरह हो गया, एलएसी, वहां पर हमारी भी डिप्लॉयमेंट बहुत बड़ी है। चाहे वो लद्दाख में तीन डिवीजन से ज़्यादा हम लेके आए हैं, चाहे अरुणाचल प्रदेश में देखो हमने M triple seven K nine Vajra gun भी लगा दी हैं। और अब जिस प्रकार से ये यांगसे के अंदर भी जो कार्रवाई हुई, ये समझना चाहिए सभी को, ये यांगसे एक सत्रह हज़ार फीट की हाइट का एक पोस्ट है और मैं वहां रह चुका हूं, मैंने बटालियन कमांड की है और वो जो है डोमिनेट करता पूरा का पूरा नागदो बाउल, जो कि बुमला से 10 किलोमीटर चीन की तरफ है और चीन की नज़र हरदम उस पर थी। उसने कई बार ट्राई की, पिछले साल भी की और इस साल तो वो साढ़े तीन सौ से करीब जवान लेके आया और हमारे पचास जवानों ने उनको मुंह तोड़ जवाब दिया, वो पीछे हटना पड़ा। और मुझे लगता है कि अब जो बदला हुआ भारत है ये उन्नीस का भारत नहीं, ये 2022 का भारत अभी 2023 में आ गए हैं। तो मुझे लगता है कि हम अब बहुत हावी हैं। ये अलग बात है कि ऐसा सोचने में लगता है, ये सच्चाई है कि चीन पे भरोसा नहीं कर सकते। चीन भी अपना इंफ्रास्ट्रक्चर बना रहा है, ढाई हजार से तीन हजार उसने गांव बना लिए हैं लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल के पास, जो गांव नहीं बल्कि डिफेंडेड लोकेलिटी हैं।
ठीक है सर,
उसने अपने हेलीपैड बनाए हैं, एयरफील्ड को बड़ा बना दिया है, हथियार भी लेकर आया। मगर यह भी सच्चाई है कि भारत ने भी अपना इंफ्रास्ट्रक्चर बहुत ज्यादा बढ़ाया है पिछले दस साल में। और जिस प्रकार से भारत आंखों में आंखें देख के बात करता है, ईंट का जवाब पत्थर से देता है, यह भी चीन को भली बाल मार है।
ठीक है। प्रेम शुक्ला जी फिर से हमारे साथ है। प्रेम शुक्ला जी, यहाँ पर पैनलिस्ट दो ही सवाल पूछ रहे हैं। पहला सवाल, अगर China आया ही नहीं तो मिलिट्री की जो मिलिट्री लेवल की मीटिंग्स हो रही हैं वो किस बारे में हो रही हैं? और दूसरा सवाल, ट्रेड बढ़ रहा है China के साथ, लाल आंखें कब दिखाएंगे प्रधानमंत्री?
जी देखिए अदिति जी, दोनों सवालों का जवाब हालांकि जनरल सिवाच जी की बातचीत में तो आ ही गया है, फिर भी मैं आपको बता रहा हूं एलएसी जो है, जो उन्नीस सौ उनचास से आज तक डिसाइडेड नहीं है, एलएसी के पेट्रोलिंग पॉइंट पर जहां हम पेट्रोलिंग करते थे वहां हमको पेट्रोलिंग करने से रोका, उस पर मिलिट्री लेवल बातचीत चल रही है। और हमारी सीमा पर, हमारी, हमारी सीमा में एक इंच भी चीन आदरणीय नरेंद्र मोदी जी के कार्यकाल में नहीं आया है, यह सबसे बड़ा सच है। और दूसरी बात जो व्यापार बढ़ाने की बात है, कांग्रेस के कार्यकाल में तेरह गुना व्यापार बढ़ा था और आदरणीय मोदी जी के कार्यकाल में सिर्फ वो व्यापार बढ़ा नहीं है, सिर्फ उसकी जो प्राइस बढ़ गई उसके नाते वो डिफरेंस आपको सत्तर परसेंट का दिखाई देता है। उसमें से भी देखिए मोबाइल के आज हम नेट, नेट एक्सपोर्टर हो गए हैं। दो हज़ार चौदह तक हम मोबाइल इंपोर्ट किया करते थे, हम जो है खिलौनों के एक्सपोर्टर हो गए हैं, हम खिलौने इंपोर्ट किया करते थे। आज भी हम जो है दवाओं में यूज होने वाले रसायन पैंसठ परसेंट का आज भी हम कच्चा सामान जो है वो चीन से ले रहे हैं, तो हमारे लिए दवाएं बनाना तो जरूरी है, तो आवश्यक सामग्रियां ही हम उससे ले रहे हैं। व्यापार बढ़ाने का काम चीन के चंदे पर पलने वाली कांग्रेस ने चार बिलियन डॉलर का व्यापार हुआ करता था, चौवन बिलियन डॉलर पर छोड़कर गए, सत्तावन बिलियन डॉलर पर छोड़कर गए थे, चौदह गुना इन्होंने व्यापार बढ़ाया था। और तब वो ढाई हजार किलोमीटर भारत की सीमा में चुसुल सेक्टर में, चुमूर सेक्टर में घुसे थे और उन्होंने जोरावर किला कब्जा कर लिया था। और मुझे अदिति जी, आप अपने स्मरण शक्ति पर दबाव देकर बता दें कि दो हज़ार चार से चौदह के बीच में जब चुमूर सेक्टर में वो ढाई हजार किलोमीटर अंदर आ गए तो इनकी लाल आंखें दिख क्यों नहीं दिखाई इन्होंने? और ये कृपा करके बता दें, तब उस, उस समय हू जिंताओ चीन के राष्ट्रपति भारत के दौरे पर आए थे तो किस तरह से सारे प्रोटोकॉल को तोड़ते हुए डॉक्टर मनमोहन सिंह दौड़े चले गए थे, ये सबको याद है। अरुणाचल प्रदेश की यात्रा पर जा रहे थे, चीन आपत्ति कर रहा था। आपको ध्यान होगा दलाई लामा कभी भी कांग्रेस के कार्यकाल में अरुणाचल प्रदेश के दौरे तक पर नहीं जा सके। और आज जैसा जनरल सिवाच बता रहे हैं, हमने इंफ्रास्ट्रक्चर भी डेवलप किया है और हम आंखों में आंखें डालकर बातें कर रहे हैं।
और नतमस्तक हम होने के लिए तैयार नहीं है, क्योंकि हम चीन के चंदे पे नहीं पलते हैं। जो चीन के चंदे पर पलते थे वो नतमस्तक हो रहे थे, इस कारण व्यापार का घाटा लगातार कई गुना बढ़ रहा था और हमारी हमारी जो है सीमा में अतिक्रमण भी हो रहा था। ना तो सीमा में अतिक्रमण हो रहा है, ना व्यापार घाटा हम बढ़ने देंगे।
चरण सिंह सापरा ये कह रहे हैं आप चीनी चंदे पर पलते थे, इसलिए आप China को डिस्काउंट देते थे, कंसेशन देते थे, ये आरोप है बीजेपी का। और दूसरा, मिलिट्री लेवल पर भी कांग्रेस कभी China को जवाब नहीं दे पाई।
देखिए आदित्य जी, बात ये एको एको आ रहा, जरा एको निकलवा देंगे। हाँ देखिए, इन्होंने व्यापार की बात की, मैं आपको बता दूं कि एक सौ, एक सौ सोलह बिलियन डॉलर का व्यापार जो है वो भारत के साथ में चीन का अभी हुआ है, यानी साठ, साठ से बासठ प्रतिशत जो व्यापार है वो पिछले दो तीन सालों में इनका बढ़ा है। जो ट्रेड डेफिसिट है वो चौहत्तर बिलियन डॉलर का ट्रेड डेफिसिट है, यानी कितना इंपोर्ट आ रहा है चीन से। यानी एक तरफ, एक तरफ ये चीन के घुटने टेक चुके हैं कि हाँ भाई हमको ये सारी चीजें दो, नहीं तो भारत जो है वो बंद हो जाएगा। ये कोई ऑल्टरनेट क्रिएट नहीं कर पाए हैं। ये एको कंटिन्यूस आ रहा है, ये निकलवा दीजिए, बहुत परेशान कर रहा है। तो ये एक तरफ तो ये बातें हुई। अदिति जी, क्या मेरी आवाज आ रही है?
जी जी, आपकी आवाज आ रही है,
हेलो हेलो हेलो।
आ रही है आपकी आवाज सर। चलिए, इस वक्त उन तक हमारी आवाज नहीं पहुंच पा रही है। अजय आलोक भी हमारे साथ है। अजय आलोक जी, यहां पर सियासत नहीं थम रही है। बीजेपी कह रही है कि राहुल गांधी क्या चाहते हैं, China के सामने सरेंडर कर दें, जो लेकिन जो डिबेट हमने 9 दिसंबर के बाद से लगातार देखी है, तीन सवाल प्रोमिनेंट हैं। प्रधानमंत्री लाल आंखें कब दिखाएंगे, विपक्ष पहला सवाल यही पूछता है। दूसरा, China के खिलाफ प्रधानमंत्री कभी कुछ बोलते क्यों नहीं हैं? और तीसरा, ये जो व्यापार घाटा है उससे जुड़ा हुआ सवाल है कि China के साथ आप व्यापार करते हैं जिसमें आपके इंपोर्ट्स, आपका जो आयात है वो कहीं ज्यादा है आपके निर्यात से।
बिल्कुल सही बात है अदिति जी। <clears throat> जहां तक रही लाल आंखें दिखाने की बात, तो लाल आंखें नहीं, हमारे भारतीय जवान उनको डंडे तक दिखा चुके हैं और पीट पीट के भगाया है। अगर ये लोग बात करते हैं कि गलवान में 20 सैनिक हमारे शहीद हो गए, लेकिन साथ के साथ ये नहीं बताते हैं कि 50 चीनियों को उन्होंने अकेले मार दिया। ये बताते हुए इनको शर्म आती है। दूसरी बात, लाल आंखें दिखाना कूटनीतिक तौर पे होता है। इस कूटनीतिक तौर, तौर पे लाल आंखें प्रधानमंत्री आज से नहीं, पिछले एक डेढ़ दो साल से दिखा रहे हैं। क्वाड की बैठक क्या थी, जिसमें जापान, ऑस्ट्रेलिया, अमेरिका और और India, ये चार बैठ के चीन को एशिया पैसिफिक में घेरने की रणनीति बना चुके हैं। रशिया के साथ स्ट्रेटेजिक मीटिंग क्या हुई है, जिसमें रशिया को बोला गया कि वो China को समझाए।
और ये राहुल गांधी कह रहे हैं कि युद्ध हुआ, China कभी भी आक्रमण कर सकता है, पाकिस्तान China मिल के लड़ेंगे, तो गवर्नमेंट ऑफ India की क्या कोई parallel secret agency Rahul Gandhi भी चलाते हैं क्या कि उनको इनपुट्स मिल रहा है? नहीं तो कोई तो यही सोचेगा कि जो कांग्रेस पार्टी और पीपल्स रिपब्लिक ऑफ China में के बीच में जो समझौता हुआ था उसके तहत इनको इन्फॉर्मेशन मिल रही है कि China कभी भी अटैक कर देगा। अगर ऐसा है तो सारी विस्तृत जानकारी कृपया करके भारतीय सेना को और भारतीय खुफिया एजेंसी को शेयर करना चाहिए राहुल गांधी को कि उनको ऐसे ऐसे इनपुट्स मिले हैं। इस तरह से व्यर्थ में कोई बात कह देना और अपनी बात को मतलब खुद नहीं समझना, जैसे ठंड सर्दी से डर लगता है आपको, सर्दी से डर लगता है इसलिए आपने कपड़े पहने हैं, ऐसी ऐसी बेतुकी बात करते हैं, कभी China कभी पाकिस्तान। अरे किसको नहीं पता है कि China और पाकिस्तान से युद्ध होगा तो दोनों मिलकर लड़ेंगे। भारत उसके लिए सदैव तैयार है, हमेशा थ्योरी आज से नहीं, उन्नीस सौ चौवन से ये थ्योरी चली आ रही है कि हमें टू फेज वॉर लड़ना है। और ये भी नेहरू जी का ही क्रिएशन था, ये कोई नई बात तो है नहीं।
ठीक है।